Hello everyone, welcome to Magnet Brains Competition. मैं शांतनु आपका reasoning मेंटोर आ गया हूं आज एक अमेजिंग सेशन के साथ। आग लगाएंगे इस सेशन में। और सबसे अच्छी बात भाई, inequality का either/or case जल्दी बच्चों को नहीं आता, तो आज की क्लास बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। क्यों? क्योंकि आज सिर्फ पढ़ेंगे नहीं, वो कंसेप्ट क्लियर करेंगे जिस कंसेप्ट के लिए भाई यहां पर दुनिया परेशान रहती है, बच्चे एकदम पागल कि either/or case कैसे लगता है भैया, सर बता दो बता दो, इतने डाउट। आज उसी डाउट का प्रॉपर निवारण करने में आ चुका हूं शांतनु राय आपका reasoning मेंटोर। तो चलने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप लोग मेरे इस सेशन में मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो जाओ ना यार, वो नीचे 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 वो सब्सक्रिप्शन का बटन है, जल्दी से दबा दो सब्सक्राइब बटन को, और जितना ज्यादा हो सके इस सेशन को शेयर करो भाई। ये डाउट आपका 100% क्लियर होने वाला है, क्योंकि मैं आज आपको सिर्फ inequality के either/or case के बारे में सिर्फ पढ़ाऊंगा नहीं, प्रॉपर कंसेप्ट वाइज चीजें दिखाऊंगा। तो चलिए जरा बढ़ते हैं आज की कहानी पर, लेकिन चलने से पहले सुन तो लो, मैग्नेट ब्रेन्स आपको सब कुछ कंप्लीटली फ्री देने वाला है। यानी ये जो आप पढ़ रहे हो ये सिर्फ इतना ही नहीं कि बस यहीं तक सीमित है, हम आपको हर एक चीज, reasoning का प्रीलिम्स लेवल हो, मेंस लेवल हो, सब कुछ कंप्लीटली फ्री देंगे। मतलब एक रुपया आपसे चार्ज नहीं करेंगे और आपके सिलेक्शन की एक सीट कंफर्म है, पक्की करेंगे। कहो तो तुम्हारी कसम खा लें भाई, एक सीट पक्की होगी। तो पूरा सेशन प्रॉपर देखिएगा और बने रहिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, इसमें inequality को कैसे करेंगे जरा ध्यान से देखिए। जरा पहले तो जानेंगे कि either/or होता क्या है, पहले तो समझेंगे कि either/or का मतलब क्या होता है भाइयों। और अगर either/or का मतलब नहीं समझे होगे तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप ये क्वेश्चन गलत करोगे। भाई आप कोई भी बैंकिंग का एग्जाम उठा लो, कोई भी एग्जाम उठा लो, एसएससी उठा लो, रेलवे उठा लो, यूपीएससी उठा लो, स्टेट पीएससी उठा लो, व्यापम के वन डे एग्जाम्स, कोई भी एग्जाम उठा लो, आप ये मान के चलो कि inequality अगर वहां पे आया है तो either/or case अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल क्रूशियल सिचुएशन के साथ आता है और बच्चे इसमें गलती करना ही है उनको, कर देते हैं, कंफ्यूजन रहती है यार, नहीं समझ में आ रहा, नहीं समझ में आ रहा, क्या करे क्या करे। तो करना कुछ नहीं भाई, शांतनु सर आ चुके हैं आपके सामने और आज कंसेप्ट क्लियर करा के ही जाने दूंगा। अदरवाइज याद रखना आपको एक भी परसेंट का डाउट नहीं छोड़ना इसमें। सबसे पहले बात करेंगे बेसिक रूल्स की। बेसिक रूल्स की अगर बात करूं मैं तो inequality का जो बेसिक रूल्स होता है जरा बेटा वो जान लो। बेसिक रूल आप अच्छे से जान जाओगे तो आप बहुत अच्छे से करोगे। देखो ध्यान से समझना, inequality का जो either/or कंसेप्ट होता है इसमें दो तरह के either/or बनते हैं। एक बनता है either/or का केस, कौन सा वाला, नॉर्मल केस, ठीक है भाई। एक जो बनता है वो नॉर्मल केस बनता है, ठीक है। नॉर्मल मतलब एकदम नॉर्मल ही रहेगा वो, और दूसरा जो बनेगा वो यूनिवर्सल केस बनता है। तो सबसे ज्यादा डाउट लोगों को कहां आता है भाई? यूनिवर्सल में। इतना डाउट आएगा कि वो समझ ही नहीं पाते हैं कि कैसे लगाएं, क्या लगाएं। और एक बच्चों में एक और बड़ा डाउट मैंने देखा कि कब नॉर्मल का केस लगेगा भाई, कब यूनिवर्सल का केस लगेगा, पता ही नहीं चल पाता। तो सारे के सारे डाउट्स आज इस एक सेशन में आपको कंप्लीट करके दूंगा। कह सकता हूं तब तक समझाऊंगा जब तक आपको समझ ना आ जाए। तो बने रहना बेटा सेशन को जितना ज्यादा हो सके फैला दो यार, शेयर कर दो इसको जल्दी से। आग लगानी है, सिलेक्शन लेना है एग्जाम में, एकदम इरादों को मजबूत रखना है भाई, ठीक है। नॉर्मल केस की अगर बात करूं मैं भाई, सुनो ध्यान से, नॉर्मल केस की अगर मैं बात करता हूं तो नॉर्मल केस में तीन बड़े बेसिक रूल होते हैं। वो तीन रूल आप अच्छे से ध्यान रख लो, क्योंकि इसी तीन रूल से आप क्वेश्चन उड़ा दोगे एग्जाम में, देखते ही उड़ा दोगे। पहला रूल यहां पे ध्यान रखो क्या है। जो पहला रूल कहता है एग्जामिनर, वो ये कहता है कि यार कोई भी दो कंक्लूजन गलत होना चाहिए, any two conclusion should be wrong, ठीक है, any two conclusion, any two conclusion, ठीक है, should be wrong, should be wrong. याद रखिएगा, कोई दो कंक्लूजन गलत होने चाहिए। फिर से बोल रहा हूं, गलत होना चाहिए, सही पे नहीं। कोई भी दो चीजें गलत होंगी तो वहां पे either or के लिए पॉसिबिलिटीज बन जाएगी, ठीक है। पहले मैं रूल्स बता रहा हूं, फिर मैं बताता हूं कि डेफिनेशन क्या होती है either or की, और फिर कैसे उसको हम सॉल्व करेंगे। तो बड़ा मजेदार सेशन होने वाला है, छोटा सा सेशन होगा, उड़ा देना है बेटा इस कंसेप्ट को। अच्छा, दूसरा पॉइंट क्या है भाई, वो भी देख लेते हैं। दूसरा पॉइंट जो कहता है एग्जामिनर, वो ये कहता है एलिमेंट्स, कहता है एग्जामिनर की एलिमेंट्स, ठीक है, एलिमेंट्स ऑफ दैट कंक्लूजन, ठीक है, elements of that conclusion, elements of that conclusion must be same, elements of that conclusion must be same. Mummy एक एक करके समझा रहा हूं, बस लिख लेने दो इसको। और तीसरा पॉइंट, जो तीसरा पॉइंट है वो क्या, जरा वो देख लेते हैं। तो तीसरा पॉइंट है बेटा कि both sign of that conclusion, both sign of that conclusions, that conclusions, both sign of that conclusions, ठीक है, will make together, will make together, ठीक है, सेटिस्फाई द स्टेटमेंट, ठीक है, सेटिस्फाइड the statement. ये तीन पॉइंट आपको याद रखने हैं। क्या बोला मैंने भाई कि कोई दो निष्कर्ष गलत होने चाहिए, उनके एलिमेंट बेटा जो है वो बिल्कुल सेम होने चाहिए और उनके चिन्हों को अगर मिला दे तो हमारा कथन सही हो जाएगा। चलो ये बात की बात है, छोड़ो इस बात को, इस बात को बिल्कुल भूल जाओ। अभी बस आप इतना याद रखो। क्या याद रखोगे आप? The very most important thing that you have to know guys, either or होता क्या है? What is either or? बेटा याद रखना, जिस चीज के बारे में आपको डाउट सिचुएशन बन जाए, आपको लगे कि ये डाउट है, तो डाउट सिचुएशन याद रखना हमेशा either or का केस बनाती है। जैसे एग्जाम्पल आपसे बारे में मैंने पूछा कि यार बताओ कोई बंदा है जिसका नाम रमेश है, उसकी हाइट मुझसे क्या होगी। अब आप डाउट में आ गए, भाई रमेश को तो आपने देखा नहीं है। जब रमेश को आपने देखा नहीं तो आप कैसे पता करोगे भैया कि रमेश आपसे आ, मेरे से हाइट में बड़ा है छोटा बराबर? तो आप कहोगे सर मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता कि वो क्या है। तो मैं कहूँगा ना ना, बताना तो पड़ेगा भाई, बताओ जल्दी बताओ मुझे कि रमेश की हाइट मेरे के रिस्पेक्ट में कैसी है, रमेश मुझसे बड़ा है कि छोटा है कि बराबर? तो आप कहोगे सर नहीं पता भाई, जब देखा ही नहीं तो पता कैसे चलेगा। तो फिर उसके बाद मैं कहूँगा ना मुझे तो चाहिए, मुझे तो आंसर आपसे चाहिए। तो आप बिल्कुल उदास होकर ये कहोगे सर अब मुझे जब पता ही नहीं फिर भी आप इतना प्रेशराइज कर रहे हैं, तो मैं ये कह सकता हूं कि या तो रमेश आपसे बड़ा होगा, या तो रमेश आपसे छोटा होगा, या तो रमेश आपके क्या होगा, बराबर होगा। लेकिन ध्यान रखना आपके दिमाग में डाउट है। किस बात का डाउट है? क्योंकि आपने रमेश को देखा ही नहीं है। तो देखा नहीं तो आप इसको ईदर और में आंसर दे रहे हैं। क्या कह रहे हैं? या तो रमेश बड़ा होगा, या तो रमेश छोटा होगा, या तो रमेश बराबर होगा। मतलब जब डाउट सिचुएशन आती है ना, डाउट सिचुएशन में याद रखना आप ईदर और के लिए चले जाते हैं। जब आपको पता ही नहीं है, रिलेशन स्टैब्लिश नहीं हो रहा, तो ईदर और के लिए जाएँगे। तो ये इसका डेफिनेशन है। ईदर और का मतलब क्या, जिसमें कंफर्मेशन ना हो, डाउट हो, तो वहाँ पे हम जाते हैं भाई या तो ये या तो या। आपने एक सिक्का उछाल दिया भैया, आपने एक सिक्का टॉस के लिए उछाला, आप ऊपर जब सिक्का जाएगा तो आपके दिमाग में डाउट है, आपके दिमाग में डाउट है, मैं पूछूँ बताओ क्या आएगा, तो आप कंफर्म तो कह ही नहीं सकते ना कि क्या आएगा। तो आप कहोगे सर या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा। ड्यूरिंग, जब तक वो हवा में है आप डाउट में हो, और जब आप डाउट हो तो वहीं से निकल के आता है क्या, ईदर और, कि भैया वो या तो हेड में होगा या तो टेल में होगा। तो it is all about doubt. The main definition of either or we can say it is all about doubt. Doubt है तो ईदर और है। अब जरा देखो, ये तो आपने इसकी परिभाषा सुनी, इसको अप्लाई कैसे करना है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, इसको अप्लाई कैसे करना है भाई। इसको जब अप्लाई करने की बात आएगी तो ये तीन पॉइंट रट लो, ये तीन पॉइंट रट्टा मारो। अब कब, जब नॉर्मल केस है। नॉर्मल केस में क्या भाई, कोई दो निष्कर्ष गलत होने चाहिए। सुन लो मेरी बात को, कोई दो निष्कर्ष गलत होने चाहिए। पॉइंट नंबर टू, उनके एलिमेंट बिल्कुल सेम होने चाहिए। पॉइंट नंबर तीन कि अगर उनके साइन को मिला दूँगा तो हमारा कथन क्या होगा भैया, सही हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलो एग्जाम्पल से बात करते हैं। एग्जाम्पल से अगर मैं बात करूँ तो सपोज सपोज मैंने क्या दे दिया, मैंने बोला एग्जाम्पल के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करता हूं, इसको मैं हटा रहा हूं फिलहाल, तो इसको मैं फिलहाल हटा रहा हूं, एक एग्जाम्पल के फॉर्म में लेके चल रहा हूं आपको। देखो जैसे मैंने एग्जाम्पल बोला, एक स्टेटमेंट मैं आपके सामने बोल रहा हूं, एक स्टेटमेंट मैंने क्या बोला भाई, एक कथन मैंने क्या बोला, स्टेटमेंट दिया कि जो ए है बड़ा है बराबर है बी से, बड़ा या फिर बराबर है बी से। ध्यान से सुनना, क्लियर हो जाएगा कंसेप्ट। बी जो है वो बराबर है किससे भाई, सी से। बी जो है वो बराबर है सी से। फिर मैंने क्या बोला कि सी या तो बड़ा है या बराबर है किससे, डी से। और फिर मैं कहता हूं कि डी बराबर है ई से। एक बहुत ही सिंपल सा स्टेटमेंट आपके सामने दे दिया एग्जाम्पल के तौर पे। ईदर और का नॉर्मल केस समझा रहा हूं भाई, ध्यान से देखना। अब बच्चा लोग इसमें कंक्लूजन आ गया। अब इसमें कंक्लूजन आया पहला वाला, तो पहला कंक्लूजन बोला गया कि ए जो है वो बड़ा है डी से। दूसरा कंक्लूजन आया कि बी जो है वो बराबर है ई से। तीसरा कंक्लूजन कहता है कि ए जो है वो बराबर है डी से। और चौथा कंक्लूजन कहता है कि सी जो है वो बड़ा है किससे, ई से। आपके सामने ये चार निष्कर्ष मैंने दे दिए, चार कंक्लूजन्स मैंने आपके सामने यहां पे दे दिए। और मैंने आपसे क्या पूछा कि चलो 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 अब जल्दी से बता दो कि इसका आंसर क्या होगा भाई। आप एग्जाम में बैठे हो और ये प्रश्न आपके सामने आ गया है, आप देखो जरा कमेंट में रिप्लाई करो इसका आंसर क्या आएगा, इसका फाइनल आंसर क्या आएगा। आपने inequality तो बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, तो चलो जरा फाइनल आंसर की बात कर लें। ए से डी। अच्छा एक बात बताओ बेटा, एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट, मेरे ख्याल से अब आपको ये तो क्लियर होगा, सही गलत के बारे में पता होगा भाई। इक्वल दिख रहा तो पहले ही गलत काट दो, क्योंकि ना तो बी से ई के बीच में इक्वल को प्रेफरेंस देंगे, ना तो ए से डी के बीच में देंगे। ये आपको बताने जा नहीं रहा हूं मैं, क्योंकि ये आपको पता है। इधर और का कंसेप्ट समझना, अगर मैं ए से डी जाऊंगा तो भी ये गलत होगा, और सी से ई जाऊंगा तो भी ये गलत होगा, ठीक है। आपको लगता है कि सर आपको कंसेप्ट भी पढ़ना है, आपको कंसेप्ट आपने पढ़ा नहीं, तो भैया जाओ डिस्क्रिप्शन में कंसेप्ट का प्रॉपर वीडियो मिल जाएगा आपको inequality का, और एक एक पॉइंट वहां मैंने समझाया है। आपको कंसेप्ट नहीं समझ में आ रहा कैसे मैंने गलत करा, तो जाके पहले कंसेप्ट देखो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से देख लेना आप लोग, ठीक है। तो भाई इसमें अगर बात करूं मैं, इसमें क्या बात करूं, सारे गलत हो गए। और कभी भी याद रखना दो या दो से ज्यादा कंक्लूजन गलत हो जाए, फिर से सुनो, दो या दो से ज्यादा कंक्लूजन गलत हो जाएगा, so you must check either or conditions. तो ईदर ईदर और का रूल क्या कहता है भाई, ईदर और का रूल क्या कहता है भाई, ईदर और का रूल कहता है कि कोई दो निष्कर्ष गलत होने चाहिए। तो आपने नोटिस करा कि यहां पे दो निष्कर्ष क्या पूरे ही गलत हो गए, तो पहला रूल तो फॉलो हो रहा है भाई साहब। चलो सेकंड रूल चेक कर लेते हैं। सेकंड रूल पे गया तो सेकंड रूल कहता है भाई उनके एलिमेंट सेम होने चाहिए, element must be same, elements of that conclusion must be same, उनके एलिमेंट एक जैसे होने चाहिए। तो चलो ना, एलिमेंट देखो कहीं कोई एलिमेंट एक जैसा दिखाई दे रहा है तो आपने कहा हाँ सर ए और डी, आप देखो पहला और तीसरा जो है इनके एलिमेंट क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। देखो सेम है, ए डी ए डी बिल्कुल दिख रहा है आपको, सेम है, दिख रहा नहीं दिख रहा, बिल्कुल दिख रहा, ठीक है। तो रूल नंबर टू तो यहां फॉलो हो गया। अब बेटा रूल नंबर थ्री देख लो कि जो जिनके साथ ये दो रूल लगा है उनके साथ ये तीसरा रूल भी लगना चाहिए।
और अगर एक रूल भी गलत हुआ तो ईदर और नहीं लगेगा। तो तीसरा रूल कहता है कि both sign of that conclusion will make together satisfy the statement, कि भैया उनके चिन्हों को मिला दो ना तो स्टेटमेंट हमारा सेटिस्फाई हो जाए। जरा मिलाओ ना यार, चिन्हों को मिला दें, अगर उनके चिन्हों को मिला दें अगर, तो बात करेंगे। देखो इनके चिन्ह कौन कौन से, अगर मैं इनके चिन्हों की बात करूं तो यहां पे चिन्ह कौन कौन से दिख रहे हैं बेटा? देखो पहला और तीसरा जो है इसमें दोनों रूल लग गया, पहला वाला भी लग गया और कौन सा लग गया भाई, तीसरा वाला भी लग गया। तो देखो दोनों गलत हो गए, एलिमेंट क्या हो गया दोनों का, सेम हो गया। और अगर मैं इनके साइन को मिला दूं तो क्या हमारा कथन सेटिस्फाई कर जाएगा? तो लेट्स सी बेटा, इनके साइन को अगर मैं मिला दूं तो कथन हमारा सेटिस्फाई हो रहा क्या? That is the most important point जो आपको जानना है। तो A greater D, A greater D, A बड़ा है डी से और ए बराबर डी, ए बराबर है डी से, जरा इनको मिला दो तो क्या बनेगा, ए या तो बड़ा या बराबर है डी से। तो जरा चेक करो क्या स्टेटमेंट हमारा सेटिस्फाई हो रहा। तो जब हम ए से डी की तरफ जा रहे हैं तो हम क्या पाते हैं कि यहाँ पे ग्रेटर इक्वल साइन है, यहाँ इक्वल, यहाँ ग्रेटर इक्वल, तो प्रेफरेंस तो ग्रेटर इक्वल को देंगे। मतलब हाँ जी, जो ए है वो डी से या तो बड़ा है या फिर बराबर है। तो इस वजह से ये केस किसके अंदर चला जाएगा, ईदर और के। ये केस किसके अंदर चला जाएगा, ईदर और के। तो इसका आंसर क्या लगाओगे, ईदर वन और थ्री, या तो पहला या फिर तीसरा। क्या ये बात समझ में आ गई? बोल दो हाँ समझ में आ गई भाई। जहां ये तीनों नियम फॉलो हो गए वहां लग गया आपका ईदर और। भाई दोनों गलत भी हैं, एलिमेंट इनके सेम भी हैं, और एक देखो इनके साइन को मिलाने सर स्टेटमेंट क्या हो गया, सेटिस्फाई हो गया। ये तो बेसिक वाला था, ये जो था वो हमारा बेसिक वाला था। अब बात करेंगे, देखो ये बेसिक वाले की बात करूं मैं तो ये हमारा कौन सा केस था, नॉर्मल केस था। अब हमको जो पढ़ना है वो स्पेशल केस पढ़ना है भाई, यूनिवर्सल। ये तो सभी बच्चे जनरली कर लेते हैं और ये गलत होता भी नहीं। एग्जामिनर भी आजकल बड़ा स्मार्ट हो गया भाई, आजकल एग्जामिनर भी कहता है कि ना हम तो पूछेंगे वही जो तुम्हें नहीं बनता। तो इसका जो सबसे स्पेशल केस होता है वो यूनिवर्सल केस होता है, जहां पर बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं और एग्जामिनर भी खूब हाइड एंड सीक खेलता है हमारे साथ। तो चलो जरा उस पर बात कर लें। तो नॉर्मल केस में मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं होगी, तीन रूल रट्टा मार लो बेटा, रट्टा मार लो इन तीन रूल को कि कंक्लूजन गलत होना चाहिए, एलिमेंट सेम होना चाहिए और उनके चिन्हों को मिला दें तो हमारा कथन सेटिस्फाई हो जाए। This case definitely will refers to either और कौन सा, नॉर्मल वाला। वहां लिखा नहीं रहेगा नॉर्मल वाला, आप उसको ईदर और मान लोगे, ठीक है भाई। चलिए अब जरा बात करते हैं कि इसके जो इसके सबसे इंपॉर्टेंट केस की, जिसके लिए शायद मैंने आपको ये सेशन देने की कोशिश करी है, यूनिवर्सल केस। यूनिवर्सल केस की बात अगर मैं करूंगा तो जरा यूनिवर्सल केस देख लें। देखो भाई, जो यूनिवर्सल केस होता है इधर का, अगर मैं समझाने की कोशिश करूं आपको यूनिवर्सल केस की, तो यूनिवर्सल केस एक ऐसा केस होता है जिसमें बच्चे घूम जाते हैं, बहुत ज्यादा घूम जाते हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा। यूनिवर्सल केस, ठीक है, और इतना ज्यादा घूम जाते हैं कि वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई आप ये मान के चलो कि हम कैसे करें। और मैं बता दे रहा हूं बेटा, जो आज बताने जा रहा हूं कोई नहीं बताएगा, यहीं से सीख के जाओगे, एकदम तगड़ा कंसेप्ट है। और ऐसा वैसा नहीं कि उठाया लिख दिया जैसे बाकी लोग बता देते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ कैसे बताऊंगा, बिना रीजन के तो मैं बात ही नहीं करता, बिना एविडेंस के बात नहीं करता, आपको विद एविडेंस बताऊंगा कि क्यों ऐसा होता है भाई, क्यों ऐसा होता है कि ये चीजें अप्लाई होती है। देखो पहला केस तो सिंपल था, समझ लिया, इसमें कुछ था नहीं बताने को। असली लड़ाई तो यहां पे यूनिवर्सल केस। देखो भाई यूनिवर्सल केस में आपको याद रखना कि पहले जो तीन पॉइंट हैं नॉर्मल वाले, उसमें से जो शुरू का दो पॉइंट मैं यहां लिख ले रहा हूं, यहां पे यूनिवर्सल का रूल नंबर वन यहां लिखता हूं मैं, जो रूल नंबर वन है इसको मैं प्रॉपर यहां लिखूंगा, वही रूल है। याद रखना कि जो नॉर्मल का पहला दूसरा केस था वही यूनिवर्सल का भी पहला दूसरा केस होगा। क्या कि any two conclusion must be wrong, ठीक है, ये लिखूंगा मैं कि एनी टू कंक्लूजन, ठीक है, any two conclusion must be wrong, ठीक है, मस्ट बी रॉन्ग। ये पॉइंट तो आपको याद ही रखना भाई, गलत होगा तभी इधर और पे जाओगे, समझ में आई बात। अच्छा दूसरा जो पॉइंट है वो क्या बनेगा, तो दूसरा जो पॉइंट है वो मैं यहां पे लिखूंगा वही जो नॉर्मल वाला भी था, क्या कि एलिमेंट्स, ठीक है, यही याद रखना, एलिमेंट्स, ठीक है, elements of that conclusion, elements of that conclusion must be same, elements of that conclusion must be same. ये तो मेरे ख्याल से रूल आपको बिल्कुल दोनों रूल कॉमन है। तो आप नोटिस करोगे कि ईदर और आ, आपका नॉर्मल और ईदर और यूनिवर्सल, इन दोनों में पहला और दूसरा नियम बिल्कुल कॉमन होता है। इवन आप सिलोगिज्म पढ़ोगे ना तो वहां भी ये दोनों रूल कॉमन होता है। अब तीसरा पॉइंट हर जगह चेंज हो जाएगा। नॉर्मल रूल कहता है कि भाई तीसरे में कि साइन को मिलाओ तो क्वेश्चन हमारा सेटिस्फाई हो जाएगा। ये ऐसा नहीं कहता, ये कहता है तीसरा पॉइंट कि ऑल द थ्री साइन, ठीक है, all the three sign, all the three sign, कौन कौन से थ्री साइन बेटा? तो आपके एक होगा ग्रेटर, एक लेसर और एक इक्वल। ये तीनों साइन, बड़ा छोटा और बराबर, ये तीनों sign must be available, must be available, ठीक है, must be available in given conclusion, must be available in given conclusion, ठीक है, गिवन Conclusion must be available in given conclusion. भाई ये तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि नॉर्मल वाला केस कहता है कि चिन्हों को मिलाऊंगा तो स्टेटमेंट सेटिस्फाई होगा, यूनिवर्सल कहता है कि ना, तीनों साइन बस मिल जाएं हम उतने से खुश हैं। अभी एक पॉइंट और है जो आपको जानना जरूरी है। पहले मैं एक काम करूंगा, इसको यहीं रोक के पहले एक एग्जाम्पल पे ले चलता हूं आपको, एक एग्जाम्पल पे मैं ले चलता हूं जरा सा, एक दूसरा एग्जाम्पल जो आपको जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। एग्जाम्पल क्या भाई, जरा सोचो, स्टेटमेंट आपके सामने दिया गया, एक आपके सामने स्टेटमेंट क्या दिया गया, स्टेटमेंट कुछ ऐसा दिया गया कि जो ए है वो बड़ा है या बराबर है बी से, बी बड़ा है सी से, ठीक है, और सी छोटा या बराबर है डी से, और डी जो है वो बराबर है ई से, और ई बड़ा है किससे भाई, एफ से। ये मैंने एक छोटा सा एग्जांपल देने की कोशिश करी और इसके अंदर मैं आपको कुछ कंक्लूजन दे रहा हूं भाई। कंक्लूजन नंबर वन, पहला पहला निष्कर्ष मैं क्या देता हूं यहां पे, पहला निष्कर्ष मैंने कहा कि जो ए है वो आ, बड़ा है एफ से, ठीक है। दूसरा कंक्लूजन बोला गया सी जो है वो छोटा है बराबर है किससे, एफ से। तीसरा कंक्लूजन बोला गया कि बी बड़ा है ई से, और चौथा बोला गया कि ई छोटा या बराबर है ए जो है वो छोटा या बराबर है किससे भाई, एफ से। तो मैंने चार कंक्लूजन दिए। मैं आपको सिर्फ इतना कहूंगा कि भाई जरा चेक करो इसमें कहीं भी गलत सही कौन सा, भाई सही गलत बस चेक कर लो, बाकी स्टोरी के लिए तो बिल्कुल ओके ओके। तो अगर मैं बात करूं ए से एफ की, तो मुझे कहने की कोई जरूरत नहीं है कि इसमें सही गलत क्या होना चाहिए। भाई पहला वाला भी गलत होगा, ए से एफ जाओगे बीच में साइन ऑपोजिट हो गया, कंक्लूजन गलत होगा। दूसरा भी गलत हो जाएगा क्योंकि दूसरे वाले में भी क्या हो रहा है भाई, साइन ऑपोजिट हो रहा है। अगर सी से कहां जाते हो भाई, एफ की तरफ, साइन ऑपोजिट होगा तो कोई भी कंक्लूजन डाउट सिचुएशन के कारण गलत होता है। ये भी गलत होगा और ये भी गलत होगा, गलत सही आपको पता है। अब जब देखो यहां पे दो या दो से ज्यादा चीजें गलत हो जाए तो guys you must check either or, आपको either और चेक कर ही लेना है, आपको मिस्टेक नहीं करनी है। तो यहां पे देखो either और चेक कैसे करोगे भाई। अब एक बड़ा क्वेश्चन अराइज होता है, मैंने क्या बताया था, बड़ा क्वेश्चन अराइज होगा कि सर हमें कैसे पता चलेगा भाई कि either और का नॉर्मल वाला केस है कि यूनिवर्सल वाला केस है, कैसे पता चलेगा। बहुत अच्छी और कंसेप्ट वाली चीज बताने जा रहा हूं। पहले तो आप देखो पहला दूसरा रूल लगा दो क्योंकि वो दोनों में सेम था। तो पहला रूल कहता है भाई कि दोनों निष्कर्ष गलत होने चाहिए। देखो गलत तो सारे ही हैं, गलत तो सारे ही हैं, ठीक है। दूसरा नियम कहता है कि जो गलत है ना उनके एलिमेंट सेम होने चाहिए भाई, उनके एलिमेंट क्या होने चाहिए, सेम। एलिमेंट सेम वाला कंसेप्ट कहां दिखाई दे रहा है, तो आप नोटिस करो पहले वाले में और चौथे वाले में।
आप नोटिस करो तो यहाँ पे एलिमेंट सेम दिख रहा, A F A F element same दिखाई दे रहा है। तो आपने कहा अच्छा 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 यहाँ दिखाई दे रहा है, बाकी तो दिखाई दे नहीं रहा, तो इसका मतलब पहले और चौथे में इधर और लगेगा। अब एक बड़ा क्वेश्चन अराइज होता है कि सर कौन सा वाला लगाए रूल? आप क्योंकि कहते हो थोड़ी देर पहले आपने कहा था अभी मुझे कि यूनिवर्सल का तीसरा केस अलग कहानी बता रहा कि तीनों साइन होने चाहिए, और नॉर्मल वाला कह के क्या गया था कि भाई साइन को मिलाएंगे तो कथन सेटिस्फाई हो जाएगा। तो बड़ा डाउट है, बहुत ज्यादा डाउट है, कैसे करेंगे जरा समझने वाली बात है। तो जब इस बात को समझने वाली बात अगर कही जाए तो यहां पर थोड़ा सा हम लोग फंस जाते हैं, कैसे लगाएं क्या लगाएं। तो बेटा याद रखना, जिन दो के बारे में आपको ईदर और की बात की जा रही या आपको लग रहा कि जिन दो के बीच में ईदर और लगेगा, तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात याद रखना, उनके बीच में साइन देखना। अब यहां पे ए और ए एफ एफ, मैं इसको अलग से लिख लेता हूं बेटा, ए एफ को अलग लिख लेता हूं। यहाँ पे ए बड़ा है एफ से और ए छोटा या बराबर है एफ से, इनके बीच के बस साइन काउंट करना। इनके बीच के जब साइन आप काउंट करोगे तो आपको नोटिस करोगे यहाँ पे क्या नोटिस करोगे, इनके बीच में कितने साइन है, तीन है। देखो एक बड़ा वाला साइन है, एक छोटा वाला साइन है और एक बराबर भी है, तीन साइन है। अगर एलिमेंट्स के बीच में दो साइन आते हैं, सिर्फ दो साइन, तो आप नॉर्मल वाला केस लगाओगे। मेरी बात सुनना ध्यान से, अगर इनके बीच में दो साइन आते हैं तो नॉर्मल वाला केस लगाओगे, और अगर इनके बीच में तीन साइन आते हैं जैसा कि यहां दिखाई दे रहा, तो कौन सा केस चेक करोगे, यूनिवर्सल। फिर से सुनो, अगर नॉर्मल वाला केस चेक करना है तो दो साइन चाहिए भैया, और अगर यूनिवर्सल है तो तीन साइन। तो यहां कितने साइन दिखाई देना, तीन, तीन दिखाई देना, तो कौन सा रूल लगाओगे आप लोग यहाँ पे, यूनिवर्सल का। तो यूनिवर्सल का लास्ट रूल कहता है भाई कि तीनों साइन मौजूद होना चाहिए। तो हाँ, दोनों गलत भी हैं, एलिमेंट सेम भी हैं और तीनों साइन मौजूद में है, बड़ा छोटा और बराबर। तो इसका मतलब यहां क्या लग जाएगा भाई, ईदर और का केस लग जाएगा। मतलब अभी समझाऊंगा, बहुत डिटेल में समझाऊंगा, अभी तो आपको मैं सीधे बस बता रहा हूं कि ईदर और क्या है। समझ में आ गया? पहले तो आपने नॉर्मल केस का एग्जाम्पल के थ्रू समझा, अब आपने यूनिवर्सल वाले एग्जाम्पल के थ्रू समझ लिया। अब बात बड़ी कहां पे होती है जरा सर, इसमें सर डाउट कैसे क्या करेगा, क्या चीज है जो हमें परेशान कर सकता है, तो परेशान करने वाले पॉइंट पे जरा बात करते हैं। ये पिक्चर क्लियर हो गई। चलिए आप जरा ध्यान से करते क्या है, आ, इस क्वेश्चन को ना, इस क्वेश्चन को ऐसा करते हैं कि यहीं रहने दो, ठीक है। एक क्वेश्चन और मैं लिखता हूं, यहीं छोटा सा कहीं पे लिख दे रहा हूं यहां पे, ये देखिए एक क्वेश्चन अगर और मैं ध्यान से देखूं या बताने की कोशिश करूं तो क्या था क्वेश्चन, यहां लिखता हूं, स्टेटमेंट है, ए जो है वो बड़ा है बी से। ध्यान से देखिएगा, थोड़ा डाउट क्लियर करूंगा आपका यहाँ पे, और डाउट जो बन सकता है उसको भी क्लियर करूंगा। ए बड़ा है बी से, बी बराबर है भाई सी से, और सी बड़ा है डी से, ठीक है। सी जो है वो किससे बड़ा है, डी से, ये मैंने बना दिया, ठीक है। और एक और लेते हैं, डी जो है वो छोटा है ई से, ठीक है। अब इसमें मैंने क्या कर लिया, कंक्लूजन ले लिया भाई, मैंने कंक्लूजन नंबर वन ले लिया। मैं तीन कंक्लूजन के साथ जा रहा हूं। पहला कंक्लूजन मैं कहता हूं भाई, इसका क्या मैंने दे दिया भाई, पहला कंक्लूजन मैंने कहा कि जो ए है वो छोटा है डी से, ठीक है। दूसरा कंक्लूजन मैं कहता हूं कि ए बड़ा है किससे, ई से। तीसरा कंक्लूजन मैं कहता हूं कि जो ए है वो बड़ा या बराबर है किससे, डी से। तीसरा मैंने बोला कि जो ए है वो बड़ा या बराबर है डी से। अब मैंने बोला कि बच्चा लोग चेक करो, चेक करो और बताओ मुझे कि यहां पे ईदर और कहां लगेगा, कैसे लगेगा, जरा निकालो जरा। तो आप तो बहुत जल्दी फुर्ती से स्पीडली आप कहोगे अच्छा सर ये तो तुरंत चेक हो जाएगा। तो मैंने कहा कर बेटा, करके दिखाओ जरा सा। तो आप कहते हो कि सर ए से डी जा रहा हूं मैं, ए से डी जा रहा हूं मैं, तो यहां पे देखो कि अगर मैं ए से डी गया तो नोटिस करो यहां साइन ग्रेटर आ रहा, यहां साइन इक्वल आ रहा और यहां ग्रेटर आ रहा, ठीक है, ये इक्वल का साइन है भाई, यहां इक्वल आ रहा, ठीक है ना, ये इक्वल। अगर आप ए से कहां गए, डी तक गए, तो तीन साइन आपको दिखाई दे रहे हैं। तो फिर आपने दिमाग में क्या लगाया कि सर यहां पे तो प्रेफरेंस किसको देंगे, ग्रेटर को। क्या वो ग्रेटर वाला साइन यहां दिख रहा? तो नहीं दिख रहा। और यही ए से डी यहां करे तो यहां भी नहीं दिखाई दे रहा, तो दोनों गलत हो गए। और बीच वाला देखो ए से ई तो गलत होगा, क्योंकि जब ए से ई जाओगे तो साइन ऑपोजिट हो गया, तो ये लो भाई ये भी गलत हो गया, तो ये तीन तो गलत हो गए नो डाउट। अब जब ये तीन गलत हो गए भाई साहब, तो बड़ा इंपॉर्टेंट यहाँ पे कंसेप्ट क्या बन जाएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ पे बनेगा कुछ ऐसा। क्या बनेगा भाई, क्या बनेगा कि आप कहोगे सर इधर और चेक कर लें क्योंकि तीन तो गलत दिखाई दे रहे हैं। तो हमने कहा हाँ भाई चेक करके बताओ जल्दी से। तो आपने कहा सर यहां पे देखो पहला और तीसरा जो इसमें इधर और के चांसेस बन रहे हैं, क्यों? क्योंकि नियम के हिसाब से पहला भी गलत है तीसरा भी गलत है। मैंने कहा ठीक है। फिर आपने कहा सर एलिमेंट सेम है, मैंने कहा बहुत अच्छे वेरी गुड। फिर आपने कहा कि सर इसमें तीनों साइन है, देखो अगर मैं ए से डी को अलग से लिखूं तो पहला साइन लेस देन का आ गया, दूसरा साइन क्या आ गया बेटा ग्रेटर का आ गया, और तीसरा साइन क्या आ गया इक्वल का आ गया। देखो ना अगर बात करें तो आपने कहा सर तीनों साइन तो आ गए, तो इसका आंसर लगा दो ना इधर और। आप ऐसा कहोगे, लेकिन जरा सुन लो, जरा ठहर जाओ, जरा शांति धरो, क्योंकि आप यहां पे गलती कर सकते हो। यहां पर ईदर और नहीं लगेगा, ईदर और नहीं लगेगा। अब आपके दिमाग में फिर से क्वेश्चन, सर कैसी बात कर रहे हो यार, अभी तो आपने बताया था कि ईदर और लग जाएगा, सब कुछ तो वही है यहाँ पे। भाई इनके में भी दोनों गलत था, एलिमेंट सेम था और तीनों साइन मौजूद थे, और वहां भी तो वही बात है, गलत भी है, एलिमेंट भी सेम है, साइन भी वही है। तो इसका मतलब क्या निकला, इसका मतलब निकल गया कि भैया यहां पर कुछ तो अलग होगा, इस वाले क्वेश्चन से कुछ तो अलग होगा। अब मैं आपको रियल डेफिनेशन बताने जा रहा हूं किसका, ईदर और का, और यहीं से पूरी फ्रेम पिक्चर क्लियर हो जाएगी। तो बिल्कुल स्टे ट्यून, बने रहो ऐसे ही, क्योंकि अब असली लड़ाई शुरू होने वाली। यहां पे डिफरेंस आपका क्लियर होने वाला। क्या डिफरेंस क्लियर होने वाला है, मैंने क्या बोला भाई, ईदर और की परिभाषा कहती है कि ईदर और का मतलब होता है डाउट। मैंने कहा कि यार रमेश नाम का बंदा जो है कोई नीचे खड़ा है, कहीं भी खड़ा है, मार्केट में खड़ा है, आप बताओ रमेश की हाइट मेरे रिस्पेक्ट में क्या है, रमेश मुझसे बड़ा छोटा बराबर क्या, जल्दी बताओ। तो आप कहोगे सर मुझे नहीं पता। मैंने कहा आप बताना तो पड़ेगा बेटा। तो आप फिर जबरदस्ती करने पर बोलोगे कि सर रमेश या तो आपसे बड़ा था, रमेश या तो आपसे छोटा था, या तो रमेश आपसे डेफिनेटली क्या होगा, बराबर होगा। तीन में से कोई एक हो सकता है। अच्छा ये आपने या तो या ईदर और कब बोला, या तो बड़ा, ईदर बड़ा और छोटा और बराबर, आपने तब बोला जब आप डाउट में थे, आपको पता नहीं था क्या है। लेकिन जरा ध्यान से देखो, डाउट में इधर और लगेगा बेटा, जरा यहाँ देख लो, क्या यहाँ डाउट बन रहा? भाई आपने ए से डी के बीच में डाउट लगाया, इधर और लगाया मतलब डाउट में लगाया, तो आप कहते हैं सर या तो ए डी से छोटा होगा, या तो ए डी से बड़ा होगा, या तो ए डी के बराबर होगा, आपने मुँह से तुरंत बोल दिया। अच्छा, ये आप तभी बोल सकते हैं जब आपके दिमाग में ए और डी के बीच में डाउट हो। जरा चेक करो ना स्टेटमेंट में, जब हम स्टेटमेंट में ए से डी जा रहे हैं तो आपको दो साइन मिल रहे हैं भाई, तीन साइन, एक्चुअली इसको दो ही बोलूँगा मैं, तो इनमें प्रेफरेंस किसको देंगे, ग्रेटर को देंगे। तो अकॉर्डिंग टू दैट स्टेटमेंट आपको दिख रहा है कि जो ए है वो बड़ा है डी से। भाई यहाँ पे स्टेटमेंट में आपको कंफर्म पता चल गया कि ए बड़ा है डी से, तो बेटा जब ए पता चल गया कि डी से बड़ा है, समझना, अगर पता चल गया कि जो ए है वो डी से क्या है, बड़ा है, तो तुम ये क्यों कह रहे हो कि सर या तो छोटा होगा या तो बड़ा होगा या तो बराबर होगा? तुम तो यही कहोगे ना सर कंफर्म ए बड़ा है। जब तुमको स्टेटमेंट में कंफर्मेशन मिल गया तो डाउट का तो प्रश्न ही नहीं उठेगा, और जब डाउट नहीं होगा तो इधर और लग नहीं सकता। भाई जब पता ही है स्टेटमेंट में कि ए बड़ा है डी से, तो तुम ये क्यों कह रहे हो कि या तो छोटा है या तो बड़ा है या तो बराबर है? अगर तुमको पता है कि रमेश मुझसे छोटा है तो क्या तुम अभी भी ये बात बोलोगे कि रमेश या तो सर आपसे छोटा होगा या तो आपके बराबर बराबर होगा या तो आपसे बड़ा होगा? बोलोगे ही नहीं ना, क्योंकि आपको पता है। तो भाई साहब जब स्टेटमेंट में पता ही है कि ए डी से बड़ा है तो फिर आप इधर और कैसे लगा सकते हो? तो इसका मतलब एक रूल और डेवलप हो जाएगा। अच्छा नोटिस करो, फिर यहां कैसे लगा दिया गया, तो आप नोटिस करो जब ए से एफ के बारे में यहां चलेंगे ना, ए से एफ के बारे में जब आप यहां जाओगे तो आप क्या पाओगे, साइन देखो greater equal, greater, less than equal, equal और ग्रेटर। तो आप यहां देखो साइन ऑपोजिट पाओगे। अब जब ए से डी की तरफ साइन ऑपोजिट पाओगे तो आप खुद डाउट में रहोगे, मुझे पता ही नहीं कि किसको प्रेफरेंस दें, क्योंकि प्रेफरेंस तब दिया जाता है साइन को जब सारे साइन एक ही तरफ देख रहे हैं। यहां पे डाउट सिचुएशन आ गई, भाई साइन ऑपोजिट हो गया मतलब डाउट, आप डिसाइड ही नहीं कर पा रहे हो कि ए जो है एफ से या तो बड़ा है या तो छोटा है या बराबर है, आप डिसाइड ही नहीं कर पा रहे हो। जब डिसाइड नहीं कर पा रहे हो तो फिर क्या लगा दिया आपने, ईदर और। इसमें तो कंफर्म है कि ए बड़ा है डी से, आप डिसाइड कर ले रहे हो, और अगर आप डिसाइड कर ले रहे हो मतलब यहां पे कंफर्म है कि ईदर और नहीं लगेगा। तो ईदर और कब लगता है, जब सिचुएशन कैसी हो बेटा, डाउट की सिचुएशन। उम्मीद करूंगा कि ये कंसेप्ट समझ में आ गया। तो ये चौथा रूल क्या है भाई, चौथा रूल ये है कि जिन दो एलिमेंट के बीच में आप ईदर और लगा रहे हैं उनके बीच में कथन में साइन ऑपोजिट होना चाहिए, साइन ऑपोजिट होना चाहिए, या कह सकते हैं कि कथन में डाउट सिचुएशन बननी चाहिए। साइन ऑपोजिट होगा तभी डाउट होगा। आप देखो जरा सा ए और डी के बीच में डाउट नहीं है, साइन ऑपोजिट नहीं है। तो यहां पे एक चौथा पॉइंट और मैं बना सकता हूं यहां पे, वो चौथा पॉइंट क्या होगा, चौथा पॉइंट आपका क्या हो जाएगा, चौथा पॉइंट, ठीक है, चौथा पॉइंट बनेगा साइन मस्ट बी ऑपोजिट, ठीक है, sign must be opposite, sign must be opposite, ठीक है, बिटवीन Between given two elements, ये लिख ले रहा हूं मैं इसमें, है ना, given two elements in statement. ये चार पॉइंट याद रखना आपको कि भाई एलिमेंट्स के बीच में स्टेटमेंट में भी साइन ऑपोजिट होना चाहिए। स्टेटमेंट में ऑपोजिट होगा तो डाउट सिचुएशन बन जाएगी, और अगर डाउट सिचुएशन बन गई तो मतलब क्या बात समझ में आ गई बच्चा लोग, तो डाउट बन गई तो हम फिर कहेंगे हाँ भाई हमें नहीं पता, तो या तो बड़ा या तो छोटा या तो बराबर। समझ में आई बात? तो ये चार पॉइंट किसी भी केस को यूनिवर्सल ले जा सकते हैं और तीन पॉइंट नॉर्मल। ये आपको बेसिक तरीका मैंने बताया। अब जरा कुछ और क्वेश्चंस मैं बताता हूं आपको, ध्यान से देखो, ठीक है। ये आपको पिक्चर क्लियर कर दिया होगा पूरा। अब मैं इसको हटा रहा हूं। अब एक क्वेश्चन कुछ ऐसा दे रहा हूं, कैसा भाई देखो जरा, एक स्टेटमेंट आपके सामने मैंने दे दिया, कैसा दे दिया, एक स्टेटमेंट कैसा दे दिया कि जो ए है वो बराबर है बी के, ठीक है, बी बड़ा है सी से, सी बराबर है डी से, डी बड़ा या बराबर है ई से, और ई जो है वो छोटा या बराबर है एफ से, और एफ बराबर है जी के, जी बड़ा है किससे, के से मान लो। ये आपके सामने क्वेश्चन दे दिया गया, ठीक है। अब इसमें मैंने कंक्लूजन क्या बोला, निष्कर्ष पहला, मैंने पहला कंक्लूजन आपसे बोल दिया कि जो ए है वो बड़ा है जी से, ठीक है। फिर मैंने दूसरा कंक्लूजन बोला कि सी जो है वो बराबर है किसके, एफ के। फिर तीसरा कंक्लूजन बोला कि बी जो है वो छोटा या बराबर है किसके भाई, एफ के। चौथा कंक्लूजन बोला कि के जो है वो बड़ा है किससे, सी से। सपोज ये मैंने आपको प्रॉपर बना के दे दिया, ठीक है। अब आपसे पूछा कि चलो भाई चेक करो, चेक करो, सबने पढ़ लिया यहाँ पे, चेक करो जल्दी से, चेक करो जल्दी से कि इसमें क्या लगेगा, इधर और लगेगा कि नहीं लगेगा, चेक करो। तो आपने कहा सर गलत तो सारे ही हैं, और मैं बिल्कुल इस पर अग्री करूंगा कि चलो इसमें कोई डाउट ही नहीं, कोई सही भी होगा, सारे के सारे केस यहाँ पे डेफिनेटली गलत हो गए। अब जब सारे के सारे गलत हो गए तो आप चेक करो क्या भाई, ईदर और चेक करो। तो ईदर और के लिए आप कहोगे सर एलिमेंट सेम, तो एलिमेंट तो कहीं सेम दिख नहीं रहे। आप कहोगे कि सर एलिमेंट तो एलिमेंट सेम नहीं दिख रहे हैं, तो क्या लगा, नन फॉलो? नहीं। कभी कभी ऐसा होता है बेटा कि एग्जामिनर आपके साथ हाइड एंड सीक खेलता है। कैसे, जरा ध्यान से देखो, क्या इस क्वेश्चन का आंसर आप ऐसे दे सकते हो कि ए बड़ा है जी से। अब आप नोटिस करोगे कि यहां पे अगर ए और बी की बात करूं मैं, सिर्फ ए और बी की, तो अगर ए बराबर है बी के तो मतलब जो ए है वही बी है, जो बी है वही ए है। भाई जो ए का है वो बी है, जो ए है वही बी है, जो बी है वही ए है, मतलब ए ही तो बी है। तो क्या मैं ए को बी लिख सकता हूं क्या? बिल्कुल लिख सकता हूं। तो यहां पे ए हटा के उसकी जगह पे क्या लिख दो, बी लिख दो। सिमिलरली यहां पे देखो आप एफ और जी के बारे में बात की गई है कि जो एफ है वही तो जी है, यानी जी को मैं एफ लिख सकता हूं, एफ को मैं जी लिख सकता हूं। तो यानी जी को मैं क्या लिख दूं बेटा, एफ लिख दूं। और जैसे ही मैंने ये लिखा तो आप पाओगे कि पहले और तीसरे में देखो कंक्लूजन तो गलत थे ही थे, एलिमेंट भी सेम हो गया, बी एफ बी एफ। और नोटिस करो यहाँ पे तीन साइन दिखाई दे रहा है, तो कौन सा वाला चेक करेंगे, यूनिवर्सल। यूनिवर्सल कहता है भाई कि कंक्लूजन गलत होने चाहिए हैं, एलिमेंट सेम होना चाहिए, बिल्कुल है, और तीनों साइन है, बड़ा छोटा और बराबर, तीनों साइन लग रहे हैं। और साथ ही साथ जिन दो एलिमेंट के बीच में तीनों साइन लग रहे हैं उनके बीच में स्टेटमेंट में साइन ऑपोजिट होना चाहिए, डाउट सिचुएशन होना चाहिए। तो आप नोटिस करो तो बी से एफ की तरफ जाओगे तो बीच में साइन ऑपोजिट आ रहा, इसका मतलब डाउट सिचुएशन बन गई, और डाउट सिचुएशन बन गई मतलब ये क्या चला गया ईदर और में। तो आंसर क्या आएगा इसका, ईदर वन और थ्री, या तो पहला या फिर तीसरा। समझ में आई बात आपको, या तो पहला या फिर तीसरा। बहुत ही नीट एंड क्लीन तरीके से मैंने समझाने की कोशिश करी है और आपने इसको बहुत अच्छे से समझा होगा, ये मैं विश्वास कर सकता हूं। ठीक है भाई, चलिए जरा सा अब आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास पे या नेक्स्ट कहानी पर इसकी बढ़ेंगे। ये आपने समझ लिया। अब इसको थोड़ा सा मैं अगर चेंज करूं, थोड़ा सा चेंज कैसे करूं भाई, ये सब हटा रहा हूं मैं, ये सब हटा दे रहा हूं यहाँ पे, सॉरी इसको हटा दिया मान लो, ठीक है। अब मैंने एक क्वेश्चन यहाँ पे दे दिया, क्या, L greater equals to G, और अगला दे दिया इसमें L लेस देन जी। अब मुझे बताओ क्या इधर और लगेगा, क्या इधर और लगेगा भैया, जल्दी बता दो, क्या इसमें इधर और अब लगेगा? तो आप कहोगे सर पहले गलत तो तीनों ही है, और सर आपके दिमाग में डाउट आएगा सर एल तो इसमें है ही नहीं, तो एल नहीं है तो गलत तो होना तय, ठीक है। अब जब गलत हो गए तीनों तो क्या इधर और लगेगा, क्योंकि यहाँ पे देखो दोनों गलत भी हैं, एलिमेंट दोनों के सेम भी हैं, और इनके बीच में तीनों साइन दिख रहे हैं, तो क्या इधर और लगेगा? तो आप कहोगे सर पता नहीं, तो मैं बता दूं जी हाँ, इसके बीच में इधर और लग जाएगा, इसके बीच में इधर और लग जाएगा, क्योंकि दोनों गलत हैं, एलिमेंट सेम है, तीनों साइन है, और यहाँ पे इनके बीच में कोई डेफिनेट रिलेशनशिप दिया ही नहीं गया, तो आप डाउट में ही तो हो भाई। जी दिया गया, एल गायब है, तो जी और एल के बारे में हम कुछ कह नहीं सकते, जब कह नहीं सकते तो डाउट सिचुएशन और डाउट सिचुएशन तो इधर और। भाई अगर एल होता इसमें तो जी या तो एल से बड़ा होता या तो छोटा होता या बराबर होता, तो मैं वही तो बोल रहा हूं, या तो बड़ा, इधर ग्रेटर और स्मॉलर और इक्वल। तो अगर वो साइन ऊपर ना दे तो आप यूनिवर्सल के साथ जा सकते हैं, नॉर्मल में नहीं लगेगा, क्योंकि नॉर्मल का तीसरा नियम कहता है कि साइन जोड़ो तो स्टेटमेंट सेटिस्फाई हो जाए, वो चीज स्टेटमेंट में सेटिस्फाई करनी, तो स्टेटमेंट में तो कभी होगा नहीं क्योंकि जी तो एल तो है ही नहीं, तो यूनिवर्सल के हिसाब से इधर और लग जाएगा, ठीक है। तो ये पिक्चर भी क्लियर हो गई। चलो आगे बढ़ते हैं जरा सा, आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट कहानी देखो जरा सा। तो ये आपने पिक्चर बहुत अच्छे से क्लियर कर ली। अब आगे बढ़ जाओ यहाँ पे नेक्स्ट, ठीक है, आगे बढ़ जाओ नेक्स्ट केस पर, और नेक्स्ट केस पे अगर हम आगे जाएंगे तो इसको मैं हटाता हूं, ठीक है। अब जरा आगे वाली कहानी क्या है जरा वो समझ लो।
अगर एक क्वेश्चन मैंने आपको दिया, स्टेटमेंट मान लो कैसा स्टेटमेंट मैंने आपको दिया, ऐसा स्टेटमेंट आपको क्या दे दिया कि A is not equals to B and B is not equals to C, ठीक है। तो इसका पहला कंक्लूजन मैंने आपको क्या दिया कि जो A है वो बड़ा है C से, और दूसरा आपको दे दिया कि A है छोटा C से। अब बताओ इसमें क्या either और लगेगा, क्या इसमें either और लग सकता है, क्या इसमें either और लग सकता है भाई, जल्दी बता दो। तो आप कहोगे सर नॉट इक्वल का मतलब क्या होता है, नॉट इक्वल का मतलब होता है या तो बड़ा या छोटा। तो यार गलत तो दोनों ही होंगे क्योंकि ए और सी के बीच में कोई डेफिनेट रिलेशनशिप नहीं आ रहा, गलत है, एलिमेंट दोनों के सेम है। तो जरा इसमें दो ही साइन दिख रहा तो यूनिवर्सल रूल लगेगा, और यूनिवर्सल कहता है कि इनको मर्ज कर दूं मैं तो ऐसा है, मर्ज करने पर देखो, मर्ज करने पर ऐसे आएगा, मर्ज करने पर स्टेटमेंट सेटिस्फाई हो जाए तो होगा क्या। अच्छा एक बात बताओ, नॉट इक्वल का मतलब क्या होता है भाई, नॉट इक्वल का मतलब है बराबर नहीं है, तो अगर बराबर नहीं है तो क्या होगा, या तो बड़ा होगा या छोटा होगा। सिमिलरली या तो बड़ा होगा या छोटा होगा। तो अगर हम ए से सी की तरफ जाते हैं भाई, तो याद रखना ए से सी की तरफ जाएंगे तो इन दोनों में प्रेफरेंस आपको सर इसी को दे दो आप प्रेफरेंस, तो वो यहाँ दिखाई दे रहा तो ये सही हो जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है, याद रखना। ये देखो दोनों गलत है नो डाउट, एलिमेंट दोनों के सेम है, और इनको मर्ज करने पर आप क्या ए से सी के बीच में ये बोलोगे either और आएगा। आप ये कह सकते हो क्या कि या तो ए या तो पहला या दूसरा, यानी आप ये कहना चाह रहे हो कि सर कुछ भी करो ए सी से या तो बड़ा होगा या छोटा होगा। अरे भाई ए का सी से कोई रिश्ता ही नहीं पता, हमको ये पता है कि ए बी के बराबर नहीं होगा, हमको ये पता है कि बी सी के बराबर नहीं होगा। अरे भैया ए तो सी के बराबर हो सकता है ना। मैं आपसे उम्र में बड़ा हूं, लेकिन ये क्या गारंटी है कि आपके दोस्त से भी हूंगा, उसके बारे में हमारे बारे में तो कोई कंफर्म रिलेशनशिप नहीं है ना भाई। तो यानी याद रखना ए का सी से यहां पर एक और रिलेशन बन सकता है बराबर का, लेकिन आपने कहा नहीं सर डेफिनेटली ए जो है वो सी से या तो बड़ा या छोटा होगा, तो ये बात बिल्कुल गलत है, ये बात बिल्कुल गलत है। तो इसका मतलब यहां पे क्या आएगा, इसका आंसर either और नहीं आ सकता। हाँ कब आएगा, जब यहां पे ये लग जाएगा, ये लग गया तो either और आपका आसानी के साथ बन जाएगा, क्योंकि ए और सी के बारे में तो कोई रिलेशनशिप बोली नहीं गई ना भाई साहब, कुछ भी नहीं बोला गया। बात समझ में आ गई। अच्छा एक और क्वेश्चन अगर इसी में बता के दे दूं मैं थोड़ा सा, एक और क्वेश्चन इसी में बना के दे दूं और उसके बाद मेरे ख्याल से कंसेप्ट क्लियर है। एक क्वेश्चन और क्या बना के दे दूं, अगर ये क्वेश्चन ऐसा आ जाए, कैसा कि A is not equals to C और A is equals to C। अब देखो जरा सा क्या इधर और लग जाएगा, तो सर हाँ गलत तो दोनों ही होंगे, गलत तो दोनों ही होंगे, है ना। अब जब गलत हो गए दोनों तो आप नोटिस करो इनके एलिमेंट सेम हो गए। अच्छा इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब ये होगा कि ए जो है वो या तो बड़ा होगा या तो छोटा होगा किससे, सी से, ये हो गया। और इसका मतलब क्या होगा, ए बराबर है सी से। नोटिस करो ए और सी के बीच में दोनों गलत हो गए, एलिमेंट सेम हो गए, तीनों साइन आ गए, और यहाँ पे देखो डाउट सिचुएशन वाली कंडीशन बन रही, तो इसका मतलब यहाँ पे लग जाएगा either और।
डाउट सिचुएशन वाली कंडीशन बन गई तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, either or लग जाएगा। देखो ना तीनों साइन आ गए और ए और सी के बीच में डाउट होना चाहिए, तो हाँ साइन ऑपोजिट बन रहा है मतलब डाउट है। समझ में आया आप लोगों को? उम्मीद है क्वेश्चन कंसेप्ट सब कुछ समझ में आ गया होगा। और ऐसे क्वेश्चंस को जब आप करते हैं तो आपको याद रखना होता है थोड़े बहुत कंसेप्ट्स, थोड़े बहुत रूल्स और बहुत सारा दिमाग आपके पास होना चाहिए कंसेप्ट को समझने के लिए। दिमाग का मतलब क्या होगा कि आप एकदम कंसेप्ट को देख के बैठे हो, समझ के बैठे हो, तो ही आपको चीजें बनेंगी। तो I wish आपको सब कुछ समझ में आया होगा। अगर आज का सेशन आपको अच्छा लगा हो और आपको लगता है कि सर और कैसे कहां से वीडियोस हम देखें, तो आप हमारे वीडियोस को और बहुत सारी चीजें हैं जहां से देख सकते हो। आप हमारे ऐप से देख सकते हो मैग्नेट ब्रेन्स के, आप हमारी वेबसाइट से जाके हमें देख सकते हो, आप यूट्यूब से हमें देख सकते हो। वेबसाइट से अगर आपको देखना है तो आपको गूगल पे जाके क्या लिख देना भैया, मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम। जैसे लिखोगे कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। और ये सब कुछ हम फ्री पढ़ा रहे हैं यार, कोई पैसा वैसा नहीं दे रहे हैं, हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन आपको दे रहे हैं, कोई पैसा नहीं, कोई पेड वेड कोर्स की बात नहीं करेंगे कि आओ हमारे पेड कोर्स में यहाँ वहां ऐसे वैसे, यहीं पढ़ो, सब कुछ यहीं पढ़ो, फ्री में पढ़ो, बस सिलेक्शन लेके दे दो भाई हमको। और उसके बाद क्या करना है, हम आपको कोर्स आपको चुनना है। जैसे आप बैंकिंग की तैयारी करें, बैंकिंग को चुना आपने, तो बैंकिंग के जितने एग्जाम्स होते हैं सबके कोर्स आपको यहाँ दिखाई देंगे। आप मान लीजिए सपोज किसी भी एक एग्जाम को क्लिक करते हैं, सपोज आपने ibps PO को क्लिक करा तो कुछ ऐसा हमारे पास इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहां पे कुछ नहीं करना, जाके बस फुल कोर्स पे बटन दबा दीजिए। फुल कोर्स पे आप जाएंगे, जैसे ही आपको हमारा सेशन पूरा मिल जाएगा। आपको लगता है कि भाई यहां से Next Video देखना है, यहीं से नेक्स्ट करिए, सब कुछ यहीं से मिल जाएगा। आपको करना कुछ नहीं भाई, ये सब कुछ, ये सब कुछ हम फ्री में आपको दे रहे हैं। तो आपका कर्तव्य बनता है कि जितना ज्यादा हो सके लाइक करिए, शेयर करिए, जितना ज्यादा हो सकता है बढ़ा के शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि हम पूरी तरह से फ्री हैं और हम आपको कंफर्म बता रहे हैं, ये वादा कर रहे हैं कि आपका सिलेक्शन करा के छोड़ेंगे। बस आप ऐसे ही बने रहिए और अपनी एनर्जी लेवल को, अपने मोटिवेशन को बना के रखिए। Thank you so much guys, मिलता हूं अगली क्लास में एक और अमेजिंग सेशन के साथ। बन के रहिएगा, बना के रखिएगा और एक जीत, एक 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 हौसला जो है अपना बना के ऐसे रखेंगे कि वो एक सीट जिसके लिए पूरी दुनिया, पूरा भारत, पूरे स्टूडेंट्स, पूरी कम्युनिटी लगी पड़ी है विद्यार्थियों की, वो सीट आपकी होनी चाहिए। बस इसी इरादे के साथ I can and I will, हम कर सकते हैं, हम करेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में एक और अमेजिंग सेशन के साथ। Thank you so much guys and जय हिंद।